नमस्कार, आप देख रहे हैं next nine news bhojpuriya और स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम ट्रेंडिंग भोजपुरी में। मैं हूं आपके साथ आपका होस्ट और दोस्त अभिलाष पांडे। इन खास एपिसोड में हम बात करते हैं उन खबरों के बारे में जो तेजी से ट्रेंड कर रही हैं। खास बात यह है कि ये खबरें जो हैं ये इंटरनेट पर इस कदर वायरल हो जाती हैं कि दर्शक भी हो जाते हैं इन खबरों के दीवाने। शुरुआत करते हैं अपनी पहली खबर से। दरअसल भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के दो सबसे चहेते सितारे माने जाते हैं। इनका नाम है सबसे बड़े सुपरस्टार पवन सिंह और दूसरे हैं सबसे चहेते सुपरस्टार खेसारी लाल यादव। इनकी फिल्में जब भी सिनेमाघरों में दस्तक देती हैं, दर्शकों का हुजूम उमड़ पड़ता है और दर्शक दीवाने हो जाते हैं इनकी फिल्म को देखने के लिए। खास बात यह है कि सुपरस्टार पवन सिंह और सुपरस्टार खेसारी लाल यादव की जो फैन फॉलोइंग है ये भी काफी शानदार है। अब खबर ये आ रही है कि हो सकता है कि आने वाले समय में सुपरस्टार खेसारी लाल यादव और सुपरस्टार पवन सिंह एक साथ काम करते हुए नजर आए, क्योंकि इस बात का नमूना भी देखने को मिला हाल ही में जब पवन सिंह के जो दुखद समय था, उनके पिता की देहांत के बाद खेसारी लाल खुद उनके पैतृक आवास पर पहुंचे थे। पैतृक आवास पर पहुंचने के बाद उन्होंने सुपरस्टार पवन सिंह के भाई से मुलाकात की, उनके पिता को श्रद्धांजलि दी और कहा कि सुपरस्टार पवन सिंह उनके बड़े भाई की तरह हैं और अगर उन्हें कभी भी जरूरत पड़ेगी तो खेसारी लाल हमेशा उनके साथ खड़े रहेंगे। लेकिन इनका एक पोस्टर है जो इन्होंने साल दो हज़ार तेरह में इनकी फिल्म आई थी प्रतिज्ञा टू। प्रतिज्ञा टू एक जबरदस्त हिट साबित हुई थी। भोजपुरी की ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर्स में से एक फिल्म है ये। इसमें काजल राघवानी थी, अक्षरा सिंह थी, सुपरस्टार पवन सिंह थे और खेसारी लाल यादव थे। अब जिस तरह से प्रतिज्ञा की फिल्म ने अच्छी खासी कमाई की थी, अब कयास ये लगाए जा सकते हैं कि हो सकता है आने वाली फिल्म प्रतिज्ञा थ्री में भी ये नजर आए या हो सकता है किसी अलग स्क्रिप्ट पर काम करना ये शुरू कर दें। खास बात यह है कि ये दोनों ही स्टार्स की फैन फॉलोइंग भारी तादाद में है, एक दूसरे को अच्छा कॉम्प्लीमेंट करते हैं। तो आइए आपको दिखाते हैं अपनी इस खास रिपोर्ट में किस तरह सुपरस्टार पवन सिंह और खेसारी लाल यादव आ सकते हैं आने वाली एक फिल्म में नजर।
ये बात उस समय की है जब भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की एक समय पहले की सुपरहिट फिल्म प्रतिज्ञा टू का फर्स्ट लुक रिलीज दिसंबर दो हज़ार तेरह में किया गया। आपको बता दें कि सी पी आई मूवीज और जय मां आकस्मिनी द्वारा निर्मित इस फिल्म के निर्देशक थे सुनील कुमार उपाध्याय और फिल्म का निर्माण किया था संजय यादव ने, हर्ष तिवारी और अभिषेक तिवारी ने। वहीं दूसरी तरफ फिल्म के कार्यकारी निर्माता इंद्रजीत शर्मा थे, जबकि फिल्म के प्रोजेक्ट डिजाइनर अंजय रघुराज थे।
वहीं भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की इस पहली सीक्वल फिल्म प्रतिज्ञा टू के मुख्य किरदार में सुपरस्टार पवन सिंह, सुपरस्टार खेसारी लाल यादव, अनिल सम्राट, अक्षरा सिंह, स्मृति सिन्हा, काजल राघवानी, सुशील सिंह, संजय यादव, प्रकाश जैस, दिलीप सिन्हा, विष्णु शंकर बेलू, बाल गोविंद, माया यादव जैसे बड़े कलाकारों ने तहलका मचा दिया था। उस समय इस फिल्म के पहले पार्ट प्रतिज्ञा की गणना भोजपुरी की अब तक की बड़ी हिट फिल्मों में की जाती थी, लेकिन इस फिल्म ने भी जबरदस्त कामयाबी हासिल की।
और अपना नाम इतिहास के पन्नों में अमर करा दिया। भोजपुरी फिल्मों के संकट मोचन कही जाने वाली कंपनी सी पी आई मूवीज के सुजीत कुमार के अनुसार प्रतिज्ञा टू में हर वो रंग था जिसे दर्शकों ने काफी पसंद किया। फिल्म के गाने इतने शानदार थे कि वो भोजपुरी दर्शकों के दिलों पर बस गए।
तो देखा आपने किस तरह सुपरस्टार खेसारी लाल यादव और पवन सिंह के बीच सब कुछ ठीक होता नजर आ रहा है। भैया हम तो यही चाहेंगे और फैंस भी यही चाहते हैं कि आप दोनों एक साथ मिलकर काम करें और भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री को एक अलग स्तर पर ले जाएं। खास बात यह है कि ये दोनों स्टार्स एक दूसरे को अच्छा कॉम्प्लीमेंट भी करते हैं, एक दूसरे की फिल्मों फिल्में जब इनकी रिलीज होती है एक दूसरे की फिल्मों की तारीफ करते हैं, एक दूसरे के अभिनय की तारीफ करते हैं और एक दूसरे की गायकी की तारीफ करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और नजर डालते हैं ट्रेंडिंग टू यानी कि दूसरी खबर की ओर। दरअसल भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री का सबसे चहेता सितारा अगर किसी को कहा जाता है या यूं कहे कि सबसे दुलारा सितारा अगर किसी को कहा जाता है तो वो कहा जाता है सुपरस्टार खेसारी लाल यादव को। उनकी फिल्में जब भी सिनेमाघरों में दस्तक देती हैं दर्शकों का जनसैलाब उमड़ पड़ता है। शायद यही वजह है कि खेसारी की फैन फॉलोइंग भी भारी तादाद में है। सोशल मीडिया से लेकर इंटरनेट पर हर कोई खेसारी से बात करना चाहता है, खेसारी से सिर्फ एक बार मिलना चाहता है। लेकिन इन दिनों एक स्टेज शो के दौरान खबर आई कि सुपरस्टार खेसारी लाल यादव की आंखों में आंसू थे। अभी आंसू क्यों थे इस बात का सस्पेंस हम नहीं रखते हैं, हम आपको बता देते हैं कि खेसारी क्यों रो रहे थे। खबरों के मुताबिक जब खेसारी एक स्टेज शो पर गए हुए थे, स्टेज शो के दौरान उन्होंने बोला कि मैं एक बिहारी हूँ और भावनाओं की कदर करता हूँ। भाई बात सही भी है, सुपरस्टार खेसारी लाल यादव हमेशा भावनाओं की कदर करते हैं, अच्छे इंटरव्यूज देते हुए नजर आते हैं, मीडिया से मुखातिब जब भी होते हैं। कई खबरें ऐसी उड़ी कि सुपरस्टार खेसारी लाल यादव और काजल राघवानी की शादी हो गई है, फोटोज वायरल हुई, पता नहीं क्या अलग अलग चीज़ें वायरल हुई। लेकिन उसके बाद भी खेसारी को इस बात का दुख हुआ। उन्होंने कहा कि मैं मेरी पत्नी के साथ रहना चाहता हूं और मेरी पत्नी और मैं अपनी पत्नी से और मेरी पत्नी मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं। उन्होंने मुझे फर्श से अर्श तक बुलंदियों को छूते हुए देखा है और हमेशा मेरे साथ खड़ी रही हैं साई की तरह। बात सही भी है, जब खेसारी लाल यादव गांव से आए थे तो दिल्ली में जब वो लिट्टी चोखा बेचा करते थे, उनकी पत्नी उनका साथ देती थी। उसके बाद वो फौज में भर्ती हुए, फिर इंडस्ट्री में आए, तो कहीं ना कहीं उनकी पत्नी का साथ भी था। खबर भी हमने देखी, वीडियो भी देखा कि हमेशा अक्सर अपनी फैमिली को टाइम देते हुए नजर आते हैं। तो कहीं ना कहीं ये बात जो है ये जमी नहीं और खेसारी लाल यादव की आंखों में आंसू हो गए। खास बात यह रही कि वहां मौजूद हजारों लोग भी इस बात से आहत थे और उन्हें भी पता था कि अगर उनका चहेता सितारा रो रहा है तो उनकी भी आंखों में आंसू आ गए। तो आइए दिखाते हैं हम अपनी इस खास रिपोर्ट में किस तरह खेसारी की आंखों से निकले आंसू।
भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के सबसे चहेते सुपरस्टार खेसारी लाल यादव को दर्शकों का चहेता सितारा माना जाता है। इंडस्ट्री में सबसे ज्यादा फैन फॉलोइंग भी सुपरस्टार खेसारी लाल यादव की ही है और अक्सर सुपरस्टार खेसारी लाल यादव सुर्खियों में बने ही रहते हैं और इन दिनों एक बार फिर खेसारी सुर्खियों में बने हुए हैं और उसकी वजह बना है उनका स्टेज शो। दरअसल खबरों के मुताबिक हाल ही में सुपरस्टार खेसारी लाल यादव ने एक स्टेज शो किया जहां मौजूद दर्शक खेसारी को देखकर रोने लगे और इसकी वजह भी कुछ खास थी। दरअसल बीते दिनों खेसारी को लेकर एक अफवाह फैली थी कि उन्होंने काजल के साथ शादी कर ली है और सोशल मीडिया पे अफवाह काफी सुर्खियां बनी।
इस अफवाह से सुपरस्टार खेसारी लाल यादव काफी दुखी हुए और उन्होंने कहा कि इस तरह की अफवाहें फैलाना सरासर गलत है। खेसारी ने कहा कि मेरी एक पत्नी है जो मुझसे और जिनसे मैं बहुत ज्यादा प्यार करता हूं और मेरी कामयाबी के पीछे मेरी पत्नी का हाथ है। उन्होंने ये भी कहा कि मैं एक बिहारी हूं और लोगों की भावनाओं की कद्र करता हूं। ऐसे में इस तरह की अफवाहों से मुझे और मेरे परिवार को आहत होती है। आपको बता दें कि स्टेज शो के दौरान खेसारी की इन बातों को सुनकर वहां मौजूद लोगों की भीड़ की आंखों में भी आंसू आ गए।
तो देखा आपने किस तरह सुपरस्टार खेसारी लाल यादव की आंखें जो है वो नम थी हजारों लोगों के सामने। हजार लोगों हजारों लोग भी वहां पर <clears throat> काफ़ी ज़्यादा दुखी नजर आए क्योंकि उनका सुपरस्टार खुद रो रहा था। और हम तो यही कहेंगे कि इस तरह की अफवाहें नहीं फैले तो ज़्यादा अच्छा है, भैया सुपरस्टार हैं तो इस तरह की खबरें बन जाती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और नज़र डालते हैं हमारी तीसरी ट्रेंडिंग स्टोरी की ओर। दरअसल सुपरस्टार दिनेश लाल यादव और आम्रपाली दुबे की जो जोड़ी है वो इंडस्ट्री की नंबर वन जोड़ी मानी जाती है। सुपरस्टार के दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ और आम्रपाली ने करीब दर्जनों से अधिक फिल्में की हैं। साल दो हज़ार चौदह में फिल्म निरहुआ हिंदुस्तानी से ये कारवां शुरू हुआ। आम्रपाली दुबे ने अपना डेब्यू किया और ये जोड़ी सुपरहिट साबित हो गई। आम्रपाली दुबे आज इंडस्ट्री की क्वीन कही जाती हैं, नंबर वन अभिनेत्री कही जाती हैं। लेकिन हाल ही में सुपरस्टार निरहुआ और आम्रपाली दुबे की एक फोटो वायरल हो रही है जिसमें वो निरहुआ की बेटी अदिति के साथ मस्ती करती हुई नजर आ रही हैं। भाई निरहुआ जो है वो जेंटलमैन कहे जाते हैं भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की और कहीं ना कहीं वो अपनी बिटिया से भी काफ़ी ज़्यादा लगाव रखते हैं। कई बार पार्टीज़ में भी अपनी बेटी के साथ नजर आ चुके हैं और आम्रपाली भी उनके साथ काफ़ी कंफर्टेबल फील करती हैं। अदिति भी खुद आम्रपाली के साथ कंफर्टेबल फील करते हैं क्योंकि आम्रपाली और निरहुआ का एक अलग ही बॉन्ड है पर्दे के पीछे। ये हमेशा एक दूसरे को अच्छा कॉम्प्लीमेंट करते हैं, एक दूसरे को अच्छा दोस्त बताते हैं, बेस्ट फ्रेंड्स बताते हैं, एक दूसरे को गिफ्ट करते हैं। हालांकि कई बार अफेयर की खबरें भी आती हैं, लेकिन ये दोनों ही स्टार्स इन बातों का खंडन करते हैं। दिनेश लाल यादव की अपनी एक फैमिली है, तो कहीं ना कहीं बेटी के साथ जो लगाव है वो सिर्फ निरहुआ को ही नहीं है, आम्रपाली दुबे को भी है। तो इस फोटो में आम्रपाली दुबे और निरहुआ एक साथ मस्ती करते हुए भी नजर आ रहे हैं। तो आइए आपको दिखाते हैं अपनी इस खास रिपोर्ट में किस तरह सुपरस्टार दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ और आम्रपाली दुबे मस्ती करते हुए नजर आ रहे हैं। खास बात यह है कि कई पार्टीज में भी जब आम्रपाली और निरहुआ जाते हैं तो अदिति भी वहां पर मौजूद रहती हैं। अदिति भी काफ़ी छोटी हैं लेकिन वो अपने पापा को काफ़ी अच्छी तरह से कॉम्प्लीमेंट करती हैं, अपने पापा के साथ रहती हैं। उन्हें पता है कि उनके पापा उन्हें कितना प्यार करते हैं। तो दिखाते हैं अपने आपको इस अपनी इस खास रिपोर्ट में किस तरह निरहुआ और आम्रपाली मस्ती करते हुए नजर आ रहे हैं उनकी बेटी अदिति के साथ।
भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में भोजपुरी किंग के नाम से मशहूर सबसे चहेते सुपरस्टार दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ की अपनी नन्ही सी परी अदिति के साथ खींची गई एक सेल्फी इन दिनों सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही है। आपको बता दें, इस तस्वीर में दिनेश लाल यादव और उनकी बिटिया यानी अदिति का अंदाज काफी अलग है और दोनों काफी मस्ती करते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। इन फोटोज में पापा निरहुआ और बेटी अदिति पाउट बनाते हुए भी नजर आ रहे हैं। आपको बता दें, हजारों की संख्या में इस फोटो पर प्रशंसकों और निरहुआ के फैंस ने लाइक्स और कमेंट्स किए हैं।
साथ ही जानकारी दे दे, दिनेश लाल यादव निरहुआ इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म निरहुआ चला लंदन की शूटिंग में व्यस्त हैं। इस फिल्म में निरहुआ के साथ हॉट अभिनेत्री आम्रपाली दुबे नजर आएंगी।
तो देखा आपने किस तरह दिनेश लाल यादव उर्फ निरहुआ और उनकी बेटी और आम्रपाली कैसे मस्ती करते हुए नजर आ रहे हैं। तो हमने आपको इस खास एपिसोड में सबसे पहले आपको बताया कि किस तरह हो सकता है कि सुपरस्टार खेसारी लाल यादव और सुपरस्टार पवन सिंह एक साथ आने वाली फिल्म में आ सकते हैं नजर। उसके बाद हमने आपको बताया किस तरह एक स्टेज शो के दौरान खेसारी लाल यादव की आंखें नम हो गईं और उनकी आंखों से छलक आए आंसू और वहां मौजूद हजारों लोगों की आंखें नम थीं। उसके बाद हमने आपको बताया किस तरह सुपरस्टार निरहुआ और आम्रपाली उनकी बेटी अदिति के साथ मस्ती करते हुए नजर आ रहे हैं। तो इस खास एपिसोड में फिलहाल इतना ही। अगर आप कुछ और खबरों को देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें। हम वाकई में आपको उन खबरों के बारे में बताएंगे और विस्तार से उसके बारे में डिस्कशन भी करेंगे। लेकिन तब तक के लिए हमें दे दीजिए इजाज़त और हाँ, हमारे channel next nine news Bhojpuriya को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।